हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगा पशुओं में हर प्रकार के Diarrhea दस्त मोक के लिए सबसे अच्छा पाउडर कौन सा आता है, जो यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। बहुत से पशुपालकों की ये शिकायत रहती है कि हमारे पशुओं को हम कई बार जो इंजेक्शन व दवाइयाँ हमारे पशु को दे देते हैं, फिर भी हमारे पशुओं को आराम नहीं मिल पाता है। तो इसके बारे में डिटेल से बताया जाएगा। वीडियो लंबी भी होगी तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना। वीडियो पूरी देखेंगे आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा। किस तरह के सिम्टम्स यदि आपको दिखाई दें तब आपको इस जो पाउडर हैं वो आपको प्रयोग करने चाहिए। यदि आपका पशु खाना पीना कम कर दिया है, बहुत ज़्यादा दस्त हो रहे हैं, पेट दर्द की साथ साथ में शिकायत हो रही है और गोबर नरम तथा कभी कभी आपका पशु पानी जैसा दस्त के साथ करता रहता है, तो ये देख लेना चाहिए कि आपके पशुओं में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आपके पशु में हो गई है। देखो, आपने देखा होगा कि कई बार यदि आपके पशु में गोबर के साथ खून भी निकलता है तो कई प्रॉब्लम हो जाती है, कई आप इस तरह की मेडिसिन दे देते हैं फिर भी आपके पशुओं का जो दस्त है वो उसके साथ खून भी नहीं रुक पाता है। और जिस प्रकार से यदि आपका पशु गोबर कर रहा है तो गोबर का रंग भी है क्या धीरे धीरे काला हो जाता है हरे से। और इससे क्या है कि आपके पशु में यदि लंबे समय तक यदि आपका पशु गोबर करता रहेगा तो आपके पशु में शरीर में पानी की कमी हो जाएगी, जिससे क्या है कि वो डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाएगा। और लगातार यदि आपके पशु में इस तरह की यदि दिक्कत हो रही है, लंबे समय से यदि आपके पशु इस तरह का जो Diarrhea दस्त कर रहा है तो आपका पशु कमज़ोर भी हो जाएगा और आपके पशु में आंत के अंदर भी सूजन आ जाएगी। इस तरह की दिक्कत क्या है कि यदि आपके पशु में दिक्कत होती है जहाँ आंत की दीवार में सूजन आ जाए उसकी वजह से भी है, या आंत के अंदर किसी प्रकार की और इन्फेक्शन हो जाए, या आपके यहाँ पशु की आंत है उसका मेंटेन या हेल्थी नहीं हो उसकी वजह से भी आपके पशु में इस प्रकार की दिक्कत हो जाती है। तो इसके लिए आपको किस तरह के यदि पोषण में, न्यूट्रिशन में यदि आपके पशु में कमी है, न्यूट्रिशन की यदि शरीर में कमी है तो उसकी वजह से भी आपके पशु में कई बार यदि आप जो टेबलेट बोलस यदि आप दे देते हैं तो आपके पशुओं का जो Diarrhea या दस्त है वो नहीं रुक पाता है। तो इसके लिए आपको कौन सा जो पाउडर आपको प्रयोग करना चाहिए, जो आपको मेरी टेबल के ऊपर दिख रहा है, ये पाउडर आप अपने पशु में यदि प्रयोग करेंगे तो आपके पशु में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा लंबे समय तक। इसके लिए आपको जिस प्रकार से एक तो रिबे कंपनी का है BalansolPowderVirbac, जो कि एक न्यूट्रिशन सप्लीमेंट है, बहुत ही अच्छा पाउडर है, जो कि यदि आपके पशु की क्या करता है कि इंटेस्टाइनल को मेंटेन करने का काम करता है और उसे हेल्थी यानी अच्छी बनाए रखने का काम करता है। साथ साथ जो ये BalansolPowderVirbac आता है, ये पाउडर आपके पशुओं के डाइजेस्टिव के जो फंक्शन होते हैं उनको भी हेल्दी बनाए रखता है। साथ साथ ये पाउडर आपके पशुओं की जो आंत की है उसकी इम्यूनिटी भी बढ़ाता है, जिससे क्या है कि आपके पशु में इस प्रकार के लंबे समय से यदि आपकी दिक्कत आ रही है आपके पशु में, तो उसको कमी को पूर्ति करते हुए आपको पशु की वापस रिकवरी लाने का काम ये पाउडर करता है। जो आपको दिख रहा है ये 100 ग्राम के अंदर उपलब्ध होता है, जिसके अंतर्गत यदि आपको ये जो वेनिला इसके अंदर फ्लेवर आता है, और यदि आप अपने पशु को देना किस विधि से, देखो ये BalansolPowderVirbac, यदि आपके पशु में इस प्रकार की यदि दिक्कत हो जाती है तो जो इस प्रकार से ये 100 ग्राम का एक पाउच आता है, इसे आप गुनगुना पानी होना चाहिए, उसके अंदर 2 लीटर गुनगुने पानी में आपको 100 ग्राम ये पाउडर घोल लेना है और घोल करके आप उस पशु को पानी जो पानी पिला रहे हैं तो उसमें पिला देना है। या यदि आपके पशु इस प्रकार करना क्या है, जो बड़े पशु हैं उनमें, और यदि ज़्यादा दिक्कत है जिनका बॉडी वेट थोड़ा ज़्यादा है, तो आप ये 100-100 ग्राम के 2 पाउच भी ले सकते हैं, यानी 2 से 4 लीटर पानी भी आप उस पशु को एक साथ पिला सकते हैं और फिर आप उसे 12 घंटे बाद में आप एक बार और डोज दें। इस प्रकार से आप ये 3 से 4 यदि आप उस पशु को डोज देंगे, जो यदि आपके पशु में बहुत ही ज़्यादा यदि दिक्कत हो रही है Diarrhea की, तो आपके पशु में 100% आपके पशु में ये रिजल्ट लेकर के आएगा। इसी तरह से यदि आपके जो छोटे एनिमल्स हैं, जो भेड़ बकरियां हैं, उसमें भी यदि दिक्कत हो जाती है तो आप इसे 50 ग्राम जो ये पाउडर लेना है और उसके अंदर 1 लीटर पानी आपको ले लेना है और उसे पिला देना है। फिर 1 लीटर पानी आप 50 ग्राम आप शाम को पिला देना है। इसी प्रकार से 1 से 2 डोज यदि आप उस पशु को देंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। ये पाउडर क्या करता है कि पानी में अच्छी तरह से घुल जाता है, घुलनशील है। लेकिन जैसे यदि आप इस पाउडर को यदि पानी में घुलेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे गोंद सा बन गया है। तो इसमें इसीलिए इसमें पानी है वो थोड़ा ज़्यादा मिलाया जाता है ताकि आपका पशु अच्छी तरह से उसको पी सके। रही बात इसके साथ साथ आपको जो एक केरस कंपनी का जो एक पाउडर आता है वह पाउडर भी आपको प्रयोग करना है, जो प्रकार से LatifurUltra आता है। ये क्या करता है कि यदि आपके पशु में किसी भी तरह का इन्फेक्शन है उसकी वजह से यदि आपके पशु में जो Diarrhea है वह नहीं रुक रहा है तो ये पाउडर भी आप उस पशु को दे सकते हैं। ये पाउडर भी आप उसी तरह से पानी में घोल करके दे सकते हैं जिस तरह से, या आप जो ये BalansolPowderVirbac यदि घोल रहे हैं तो उसके अंतर्गत जो ये LatifurUltra भी आप मिला करके दोनों को एक साथ घोल करके आप दे सकते हैं, क्योंकि ये 17.5 ग्राम का एक जो पाउडर आता है। वैसे भी ये क्या करता है, कितनी डोज देनी चाहिए, किस प्रकार से आपके पशु में कौन कौन से रोगों में अंदर काम करता है, इसके बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है LatifurUltra के बारे में, वो भी आप जा कर के देख सकते हैं। क्योंकि ये किसी भी तरह के इन्फेक्टेड यदि आपके पशु में हो चुकी है या किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो गया है तो उसको रिकवरी करके आपके पशुओं को जो Diarrhea दस्त है उसको रोकता है। तो ये दोनों 17.5 ग्राम का पाउच आप पानी में घोल करके वैसे आप बारह घंटे के अंतराल में आप उस पशु को दो से तीन बार ये डोज दे सकते हैं, क्योंकि ये पाउडर भी आपके पशु का जो यदि डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको सही करता है। रही बात यदि आपके पशु में जो रिकवरी है बहुत ही फास्ट यदि आपको देखने को मिलेंगी, यदि ये दोनों पाउडर आप अपने पशुओं को देंगे, बैलेंसल और लेटिफेर। जैसे छोटे हैं भेड़ बकरियां हैं तो इसकी साढ़े सत्रह ग्राम का हाफ पाउच कर लेना, यानी एक पाउच का हाफ पाउच आप सुबह दे सकते हैं, एक हाफ पाउच आप शाम को अपने पशुओं को दे सकते हैं। इसी तरह से जो ये पाउडर है, यदि आपके जैसे छोटे बछड़े हैं उनके अंतर्गत दस्त हो जाता है, काल से उजला पीला दस्त है, बहुत ज़्यादा दिक्कत है हो जाती है, तो उनके में भी आप इस पाउडरों का प्रयोग अपने पशु में कर सकते हैं। उनकी डोज आप ये जो पाउडर आते हैं इनकी चौथाई डोज यानी एक जो हिस्सा है उसका चौथा भाग आप उन पशुओं को दे सकते हैं, उनमें भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। रही बात ये पाउडर जो प्रेग्नेंट पशु हैं उनको भी दे सकते हैं। जो दुधारू पशु यदि आप दे रहे हैं, यदि उनका दूध डाउन हो जाता है, ये जो कई प्रकार की जो बोलस व टेबलेट यदि आप प्रयोग करते हैं, इंजेक्शन लगवाते हैं, तो ये क्या करता है कि आपके पशु को वापस दूध में रिकवरी लाने का भी काम करता है, क्योंकि ये आपके पशु की जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको मजबूत करता है, उसकी इम्यूनिटी बढ़ाता है। इससे क्या है कि आपका पशु सुचारू रूप से अच्छी तरह से खाएगा पिएगा भी और आपके पशु में किसी भी तरह की डिहाइड्रेशन का शिकार भी आपका पशु नहीं होगा। यदि डिहाइड्रेशन का शिकार नहीं होगा तो आपका पशु जल्दी रिकवरी लेगा और आपका पशु कमज़ोर भी नहीं होगा। तो ये दोनों पाउडर आप अपने इस प्रकार से जो बैलेंसुल पाउडर आता है ये महंगा जरूर आता है, सौ ग्राम ये लगभग दो सौ तीस रुपये के लगभग आता है, लेकिन फ़ायदा इसका बहुत ही ज़्यादा है। यदि आपको ये जो वीडियो अच्छी लगी है तो निश्चित जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय इस चैनल पर ऐसे लाता रहूँगा। यदि आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर समय समय पर ऐसी ही वीडियो आपको मिलती रहेंगी। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।